जलते अधरबाद साब मैं एक बात जानना जाऊंगा कि by chance unfortunately अगर इस तरह कोई फ्रॉड हो जाता है चाई वो internet banking में हो ATM में हो क्या chances होते हैं कि हमारा जो पैसा है वो recover हो और जो criminal है वो पकड़ा जाए कि इसमें दो संभावने हैं एक तो RBA की तरफ से guidelines हैं कि अगर आपने उसमें कोई active suggestion सायोग नहीं दिया है उतीनी वज़ाद नहीं share किया है तो आपके पैसे आपस करेंगे वरना आप यह रेस पुलिस टेशन में और साइबर से में जा सकते हैं वह इससे दुरूप से आपको मदद करेंगे चलिए